नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं सरकारी जॉब न्यूज़ और इस वीडियो में आपके लिए February के सेकंड वीक में जो करंट अफेयर बना है, जिसमें हम 5 February से लेकर 11 February तक के करंट अफेयर को कवर करेंगे। साथ साथ जो रिलेटेड स्टैटिक जीके होगा उस पोर्शन को भी कवर करते हुए चलेंगे, जिससे कि आपका स्टैटिक जीके का पोर्शन भी कवर हो जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमेशा की तरह राजनीति व केंद्रों, जो राजनीति केंद्र व राज्यों के फैसलों से रिलेटेड। तो पहला क्वेश्चन है आपके लिए, मध्य प्रदेश सरकार ने भोपाल के इस्लाम नगर गांव का नाम बदलकर क्या रखा? आंसर होगा जगदीशपुर। जगदीशपुर नाम था पहले, मुगलों ने इसका नाम कन्वर्ट करके रखा था इस्लाम नगर। अब जो बीजेपी सरकार है, बीजेपी शासित सरकार है, उसके द्वारा इस नाम को चेंज करके जगदीशपुर दोबारा से कर दिया गया। याद रखिएगा, शिवराज सिंह चौहान जो कि मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई। मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल है। चीफ मिनिस्टर ये भाई साहब ये है शिवराज सिंह चौहान। गवर्नर है मंगू भाई सी पटेल, मंगू भाई छगन भाई पटेल। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार की नई गाइडलाइन एंडोर्समेंट नो how के में सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर के लिए पेड विज्ञापन की जानकारी सार्वजनिक ना करने का ना करने पर अधिकतम कितना जुर्माना का प्रावधान है? आंसर होगा कितने का? 50 लाख तक का जुर्माना है। मतलब अगर कोई भी इन्फ्लुएंसर है, जैसे कि बड़े-बड़े जो एक्टर्स या फिर कोई भी, अगर वो किसी का प्रचार करते हैं तो उनको डिटेल देनी पड़ेगी सारी कि इस प्रोडक्ट में ये ये चीज़ें हैं। अगर वो ऐसा नहीं करते, साथ-साथ फाइनेंशियल कितना ट्रांजैक्शन हुआ है ये भी बताना पड़ेगा। अगर वो ऐसा नहीं बताते तो उनके ऊपर 50 लाख तक का जुर्माना केंद्र सरकार के इस फैसले के माध्यम से लग सकता है। इससे बेनिफिट होगा, बहुत सारे जो बड़े-बड़े कलाकार हैं, कोई सा भी जो, अ, मतलब एडवर्टाइजमेंट करने लग जाते हैं उसमें लगाम लगेगी। ठीक है, याद रखिएगा 50 लाख तक का यहाँ पर, अ, जुर्माना लग सकता है। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र सरकार ने किस गीत को आधिकारिक तौर पर राज्य गीत के रूप में अपनाया है? तो इकलौता ऐसा राज्य नहीं है जिसने अपने राज्य गीत के रूप में, ए, कुछ गाने को अपनाया है। मतलब और भी बहुत सारे राज्य हैं जिन्होंने अपने हिसाब से गानों को अपना रखा है। अब महाराष्ट्र ने जय जय महाराष्ट्र माझा को अपनाया है राज्य गीत के रूप में। ध्यान रखिएगा, ये जो, अ, गाना है ना, ये लगभग 3 मिनट से ऊपर का है, लेकिन जो राज्य सरकार है वो चाहती है कि इसे 1.5 मिनट का बना दिया जाए।
इस गाने में उत्साह, उमंग और महाराष्ट्र के जो लोग हैं उनको एक रखने के लिए इसको लॉन्च किया गया है, ध्यान रखिएगा। यहां पर महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र को थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। महाराष्ट्र का गठन 1960 को हुआ था और इसी साल गुजरात का भी गठन हुआ था। राजधानी इसकी मुंबई, नागपुर है। नागपुर शीतकालीन यहाँ की राजधानी है। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी है, मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं। विधायिका यहाँ की द्विसदनी है, मतलब यहाँ पर विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। विधानसभा में 288 सीट्स, विधान परिषद में 78 सीट्स आती हैं। कुछ इसी प्रकार से अन्य राज्य और हैं, अन्य पांच राज्य और हैं जिनके पास विधानसभा और विधान परिषद है। कौन-कौन से काउंट करते हैं? उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र तो हो ही गया, कर्नाटका, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। ये छह राज्य ऐसे हैं जिनके पास विधानसभा और विधान परिषद दोनों है। राज्यसभा में इसके पास 19 सीट्स, लोकसभा में 48 सीट इसके पास आती है। राज्य भाषा में कोई डाउट होगा नहीं, मराठी इसकी राज्य भाषा है। मैप पर देखें तो ये कोस्टल लाइन बनाता है। महाराष्ट्र कोस्टल लाइन बनाने वाला एक स्टेट है। भारत के टोटल 9 स्टेट ऐसे हैं जो कि कोस्टल लाइन बनाते हैं। सबसे बड़ी कोस्टल लाइन गुजरात की बनती है और सबसे छोटी कोस्टल लाइन राज्यों में गोवा की बनती है। अब यहां पर महाराष्ट्र के बारे में देखें तो इंटरनल किसके साथ ये बाउंड्री शेयर कर रहा है, तो ये गुजरात के साथ, मध्य प्रदेश के साथ, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटका और गोवा के साथ कर रहा है। ये मत सोचिएगा कि सबसे ज्यादा राज्यों के साथ ये बाउंड्री टच कर रहा है। सबसे ज्यादा राज्यों के साथ बाउंड्री उत्तर प्रदेश टच करता है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री एम करुणानिधि की स्मृति मतलब मेमोरी में प्रस्तावित कमल स्मारक को ले, स्मारक को लेकर जनवरी 2023 में विवाद हुआ? आंसर होगा ये जो एम करुणानिधि जी हैं ये किसके पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, तो आंसर होगा तमिलनाडु। तमिलनाडु के इस समय पर चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन है, कैपिटल यहाँ की चेन्नई है और आर एन रवि साहब यहाँ के गवर्नर हैं। ठीक, चलिए यहां पर आप देख सकते हैं कुछ स्मारक बनने वाला था और ये है वो करुणानिधि जी। यहां पर तमिलनाडु को जाने तो तमिलनाडु का भी डिटेल जान लेते हैं। जैसे इसका गठन 1956 में, चेन्नई कैपिटल और chief minister M K Stalin, R N Ravi साहब यहाँ के राज्यपाल या गवर्नर हैं। जिले यहाँ पर टोटल 38 हैं। विधानमंडल एक सदनी है जिसकी विधानसभा में 234 सीट्स, लोकसभा में 39 सीट्स, राज्यसभा में 18 सीट यहां से आती हैं। हाईकोर्ट की बात करें तो मद्रास हाईकोर्ट के नाम से ये जाना जाता है जो कि चेन्नई में अवेलेबल है। यहां पर मैप पर देख लें तो तीन राज्यों के साथ ये बाउंड्री टच करता है, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका और केरल के साथ। अगला क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने 6 फरवरी 2023 को बेंगलुरु में ई ट्वेंटी को लॉन्च किया। यह किससे संबंधित है? जो ई ट्वेंटी है ये किससे रिलेटेड है? आंसर होगा पेट्रोल के साथ इथेनॉल को मिलाया जाएगा। पहले भी मिलाया जा रहा था, 2014 से पहले बहुत कम मात्रा में मिलाया जा रहा था, लेकिन 2014 के बाद इसमें 10 परसेंटेज मिलाया जाने लग गया। लेकिन अब अनाउंसमेंट की गई है कि पेट्रोल में 20 परसेंटेज इथेनॉल का मिश्रण किया जाएगा, जिससे कि भारत के जो खनिज हैं, पेट्रोल से रिलेटेड खनिज हैं, उन पर प्रेशर कम हो सके और पेट्रोल को लंबे समय तक चलाया जा सके। पेट्रोल के दाम भी बढ़ रहे हैं तो इससे दाम भी कम आएंगे, मतलब दाम, दाम भी इसके कम होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा कर्नाटका बेंगलुरु से इसको लॉन्च किया गया है। ये एनवायरनमेंट को भी बेनिफिट देने वाली है। सिंपल सी बात है, पेट्रोल कम होगा, इथेनॉल का अगर यूज होगा तो बेनिफिट मिलेगा। साथ साथ इथेनॉल जहां से आता है, कहां से आता है, तो किसानों के माध्यम से ही आता है। किसान कौन कौन से, जो गन्ना उगाते हैं, जो चावल उगाते हैं, उनके, उनके माध्यम से इथेनॉल आएगा। जब वहां से इथेनॉल लिया जाएगा तो किसानों की आमदनी भी यहां पर बेहतर होगी। ठीक, बहुत सारे यहाँ पर पर्सपेक्ट हैं, इसीलिए इसको लॉन्च किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। और हरदीप पुरी जी आप यहाँ पर देख रहे हैं तो पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं, साथ साथ वो हमारे आवास के मिनिस्टर भी हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की हेलीकॉप्टर फैक्ट्री का उद्घाटन किया? तो आंसर होगा कहां पर किया है, तो आंसर है कर्नाटका में। कर्नाटका में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी गए, दोनों काम ई ट्वेंटी को भी और साथ साथ एच ए एल की ये फैक्ट्री को भी लॉन्च करके आए हैं। इससे ये जो एच ए एल है, इसने ये जो, अ, हेलीकॉप्टर फैक्ट्री डेवलप कर रहा है, इससे बेनिफिट क्या होगा? सिंपल सी बात है, इससे इस प्रकार का बेनिफिट होगा कि भारत आत्मनिर्भर बनना चाहता है, जो भी अपने हेलीकॉप्टर्स या फिर, अ, एयरफोर्स की डिमांड है उसको कंप्लीट करने के लिए, तो एच ए एल इसमें एक अहम योगदान करेगा। और अब भारत में ही, अ, जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो डेवलप होंगे एच ए एल के माध्यम से। सबसे पहला जो हेलीकॉप्टर ये डेवलप करने वाले हैं इस फैक्ट्री में, तो वो एल यू एच है। ठीक, बाद में और भी दूसरे हेलीकॉप्टर्स इसको, हेलीकॉप्टर्स डेवलप किए जाएंगे। यहां पर एच ए एल बहुत बार मैंने बोला है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, तो इसकी स्थापना 1940 को हुई थी, बेंगलुरु इसका मुख्यालय है और आर माधवन जी इस, इसके इस समय पर अध्यक्ष हैं। ठीक, चलिए अब नियुक्ति से रिलेटेड क्वेश्चंस की बात करेंगे। उससे पहले आपको बता दूं कि हमारी एक बुक है जो जिसमें 2022 का पूरा करंट अफेयर कवर किया गया है।
अमेजन पर ये top listed, top, अ, बेस्ट सेलर की कैटेगरी में आ चुकी है। तो उम्मीद करूंगा आप इसको परचेज कर लेंगे, चाहे अमेजन से कीजिए या फिर हमारी जो वेबसाइट है वहां से कर लीजिए। अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है परचेस करने में तो आप क्या करेंगे, इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर दीजिएगा कि आपको प्रॉब्लम हो रही है परचेस करने में, आपको ये, अ, गाइड कर देंगे यहाँ पर हमारी टीम कि किस तरीके से परचेस करना है। लेकिन अगर आप डिस्काउंट लेना चाहते हैं हमारी बुक में और हमारे द्वारा जो दूसरी सुविधाएं दी जाती हैं उनको भी प्राप्त करना चाहते हैं तो मेंबरशिप जरूर ले लीजिएगा। मेंबरशिप से आपको हमारी बुक में डायरेक्टली 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा। जो हमारे द्वारा, अ, PDF वगैरह, ईयरली PDF का जो वीकली PDF है, ये सारी सुविधाएं आपको, अ, मतलब इस मेंबरशिप के माध्यम से मिल जाएंगी। ठीक, चलिए अब नियुक्ति से रिलेटेड क्वेश्चंस की बात करें तो नियुक्ति से रिलेटेड में पहला क्वेश्चन है आपके लिए, नेपाल क्रिकेट एसोसिएशन ने किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को Nepal cricket, Nepal national cricket team का मुख्य कोच नियुक्त कर दिया? तो नेपाल की जो मुख्य टीम है, नेशनल लेवल की टीम है, उसमें किसी भारतीय को अपॉइंट किया गया है, किसके, एज अ, लीड कोच के रूप में। तो आंसर होगा कौन है, मोंटी देसाई। इससे पहले भी ना भारतीय इनके कैप, इनके कोच थे, मुख्य कोच थे। अब कौन थे, मनोज प्रभाकर जी। अब मोंटी देसाई को यहां पर अपॉइंट किया गया। ये है मोंटी देसाई। भारत में इनको बहुत सा, बहुत लंबा एक्सपीरियंस है कोचिंग का, क्योंकि इन्होंने वेस्ट इंडीज टीम, कनाडा, साथ साथ यूएई टीम के मुख्य कोच के रूप में, मुख्य कोच के रूप में इन्होंने काम किया। साथ साथ भारत में आईपीएल होता है, वहां पर इन्होंने राजस्थान रॉयल्स के लिए भी मुख्य कोच के रूप में काम किया है। तो अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, वहां पर नेपाल को भी इस, इनका बेनिफिट मिलेगा। यहां पर बात करें तो भारत के अलावा, भारत के तो आप जानते होंगे, अ, अगर, अ, मेंस टीम की बात करें तो मुख्य कोच राहुल द्रविड़ हैं, पाकिस्तान के सकलैन मुश्ताक हैं, बांग्लादेश के चंडिका हाथरू सिंह, अ, हाथरू सिंघा हैं। तो याद रखिएगा, इनके भी आपसे पूछ लिए जाते हैं। चलिए आगे बात करें, इक्वेटोरियल गिनी की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? तो इक्वेटोरियल गिनी की पहली प्रधानमंत्री म-, महिला बनी है, इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है क्या, मैनुएला रो, अ, रोकाबोटी। क्या, मैनुएला रोकाबोटी। ध्यान रखिएगा, ये गिनी की, अ, पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है, इंपॉर्टेंट है। अगर इस देश की बात करें तो ये अफ्रीका में स्थित, स्थित एक देश है। इसकी राजधानी मलाबो है। करेंसी यहाँ की मध्य अफ्रीकी फ्रैंक है, C F A, C F A franc. राष्ट्रपति की बात करें तो टियोडोरो, अ, ओबियांग नगेम्बा म-, अ, मबासोंगो है। ठीक, चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, मॉर्गन स्टैनली ने इंडिया का कंट्री हेड किसे नियुक्त किया है? तो मॉर्गन स्टैनली एक फाइनेंस से रिलेटेड कंपनी है। इस पर भारतीय किस किस भार, भारत में किसको कंट्री हेड नियुक्त किया गया? आंसर होगा अरुणा कोहली को। और अरुणा कोहली को भारत की जो भारत में जो पूरा काम है इस कंपनी का, मॉर्गन स्टैनली का, इसका पूरा काम ये देखने वाले हैं। मॉर्गन स्टैनली मैंने आपको बता दिया, ये एक इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड कंपनी है, अमेरिकन कंपनी है फाइनेंस से रिलेटेड, और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में है। इसकी स्थापना 1935, जिस साल आरबीआई की स्थापना हुई थी, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की, उसी साल इसकी स्थापना हुई है। ठीक, यहाँ पर अरुण कोहली जी इनके हेड बन चुके हैं। अब अगले क्वेश्चन आएंगे आपके लिए आर्थिक से रिलेटेड। तो आर्थिक से रिलेटेड में पहला क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईएमएफ के अनुसार वित्तीय वर्ष 2023 में भारत की मुद्रास्फीति कितनी रहेगी? मुद्रास्फीति का मतलब महंगाई दर कितनी रहेगी? तो आंसर यहां पर है फाइव परसेंटेज। भारत की जो मुद्रास्फीति है कोरोना वायरस में काफी चरम पर पहुंच चुकी थी, मतलब काफी ऊपर पहुंच चुकी थी, अब धीरे-धीरे डिक्लाइन कर रही है। और इस रिपोर्ट के माध्यम से यह भी बताया गया है कि भारत की जो मुद्रास्फीति है वो दुनिया की मुद्रास्फीति के मुकाबले काफी तेजी से डिक्लाइन करेगी। भारत, भारत की मुद्रास्फीति रेगुलर डिक्लाइन कर रही है और माना जा रहा है कुछ सालों में जिस तरीके से हालात कोरोना वायरस से पहले थे उसी तरीके से अब आगे हो सकते हैं। अगर 2024 के मुद्रास्फीति की बात करें तो 5 से घटकर 4 पहुंच जाएगी। ठीक, आईएमएफ, आईएमएफ की बात करें तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड इसकी फुल फॉर्म है। स्थापना इसकी 1945 में हुई थी। इसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है। जिस तरीके से वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय भी वॉशिंगटन डीसी में है। इसके प्रबंध निदेशक की बात करें तो क्रिस्टीना जॉर्जिया है। ठीक, चलिए चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है, यूपीआई पर क्रेडिट कार्ड को सपोर्ट करने वाला भारत का पहला ऐप कौन बन गया? तो आपको पता होगा क्रेडिट कार्ड मतलब आप पहले पे कर दें और बाद में आप बैंक को पे कर दें, मतलब बैंक के माध्यम से आप थोड़ा सा ऋण ले लेते हैं कुछ टाइम के लिए। कुछ टाइम में अगर आप भर देते हैं तो आपको ब्याज नहीं देना पड़ता। अब ऐसी ही सुविधा एक यूपीआई यूज करने वाली ऐप में भी मिल जाएगी। किसमें? तो आंसर होगा मोबीक्विक। कौन सा? मोबीक्विक ऐप है। इसके माध्यम से अगर आप यूपीआई यूज करते हैं तो आपको क्रेडिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड की सुविधा मिल जाएगी। ध्यान रखिएगा, ये पहला ऐसा सिस्टम बना है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। अब सारे क्या सारे क्रेडिट कार्ड में सुविधा ये मिलेगी? नहीं, सिर्फ और सिर्फ रुपे कार्ड अगर आप यूज करते हैं तो आपको बेनिफिट मिल जाएगा। ठीक, चलिए आगे बात करें। अब आएंगे आपके लिए क्वेश्चन इवेंट से रिलेटेड। तो इवेंट से रिलेटेड में पहला क्वेश्चन है, Uttar Pradesh global investor summit 2023 का उद्घाटन किसने किया? तो ये हमारे जो नरेंद्र मोदी जी हैं, आपको पता होगा उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश लोकसभा में जीतने की एक सीढ़ी मानी जाती है, इसीलिए वहां पर काफ़ी इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है, काफ़ी उसको फोकस में रखा जाता है। इसी प्रकार से नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो Uttar Pradesh global investor summit है वहां पर इनॉग्रेट किया गया। कहां से इनॉग्रेट किया गया? तो उत्तर प्रदेश में लखनऊ, उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ, वहां से इसको इनॉग्रेट किया गया। यहां पर माना जा रहा है कि बहुत सारा इन्वेस्टमेंट आएगा, बहुत सारी जॉब्स क्रिएट होंगी, बहुत सारी मतलब बड़ाइयां की गई हैं प्रधानमंत्री और योगी आदित्यनाथ जो कि वहां के चीफ मिनिस्टर हैं उनके द्वारा। उत्तर प्रदेश की कैपिटल मैंने आपको बता ही दिया लखनऊ है। आनंदीबेन पटेल यहां की गवर्नर है। अगला क्वेश्चन है काला घोड़ा महोत्सव। काला घोड़ा महोत्सव या कह लीजिए काला घोड़ा कला फेस्टिवल 2023 का आयोजन किस शहर में किया गया? तो काला घोड़ा जो कला फेस्टिवल है ये नॉर्मली कहाँ होता है? तो हमेशा याद रखिएगा मुंबई में, मुंबई महाराष्ट्र में होता है। अभी तक जितनी बार भी ऑर्गेनाइज कराया गया है हर बार मुंबई में कराया गया। रीजन क्या है कि मुंबई के साउथर्न पार्ट, साउथर्न पार्ट मतलब दक्षिण पार्ट में एक आइलैंड है, वहां पर एक घोड़ा है काले रंग का, इसीलिए इसका महोत्सव, इस महोत्सव का नाम भी काला घोड़ा रखा गया। और साथ साथ आपको बता दूं कि इसको वहीं ऑर्गेनाइज कराया जाता है। इसका इनॉग्रेशन 4 फरवरी को हुआ था और 12 फरवरी को इसका समापन हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। तो मुंबई यहां पर आंसर बिल्कुल सही होगा। ये आप तस्वीर देख सकते हैं, एक शहर में एक आइलैंड है, वहां पर घोड़े की ये तस्वीर है, इसी के नाम पर एक काला घोड़ा महोत्सव नाम रखा गया। 1999 से इसको ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन आएंगे आपके लिए पुस्तक और लेखक से रिलेटेड क्वेश्चन। तो पुस्तक और लेखक से रिलेटेड क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है विक्ट्री सिटी, पुस्तक का नाम है विक्ट्री सिटी, पुस्तक के लेखक कौन है? तो विक्ट्री सिटी पुस्तक के लेखक सलमान रुश्दी हैं। इनकी जो पुस्तक है ना एग्जाम में छपती है, तो याद रखिएगा जरूर पूछे जा सकते हैं कि विक्ट्री, विक्ट्री सिटी किसके द्वारा लिखी गई, तो एक नोवेल है जो कि सलमान रुश्दी के द्वारा लिखी गई है। ठीक, चलिए आगे बात करें तो अगले क्वेश्चन आएंगे आपके लिए खेल से रिलेटेड। तो खेल से रिलेटेड में पहला क्वेश्चन है आपके लिए एशियाई फुटबॉल कॉन्फेडरेशन एएफसी ने किस देश को फुटबॉल एशियन कप 2027 का मेजबान देश बनाया है? तो 2027 में जो एशियन फुटबॉल होने वाला है वो किस देश में ऑर्गेनाइज कराया जाएगा? तो आंसर यहां पर होगा सऊदी अरब में ऑर्गेनाइज कराया जाएगा। यहां पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। यहां पर बात कर ली जाए एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन की, तो इसके सदस्य कितने हैं? सैंतालीस, जिसमें भारत भी एक है। इसकी बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1954 में इसकी स्थापना हुई थी। मनीला फिलीपींस में इसका मुख्यालय है और अध्यक्ष इसके शेख सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा हैं। अब सऊदी अरब में ही ऑर्गेनाइज होगा, तो, तो सऊदी अरब की बात कर लें तो इसकी कैपिटल रियाद है, मुद्रा सऊदी रियाल है। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है आपके लिए तीसरा खेलो इंडिया विंटर गेम है ये, याद रखिएगा विंटर गेम। अभी खेलो इंडिया से अगर आपको याद आ रहा हो तो खेलो इंडिया मध्य प्रदेश में ऑर्गेनाइज कराया जाएगा जो नॉर्मल वाला है, लेकिन ये विंटर गेम है तो इसको कहां ऑर्गेनाइज कराया जाए, किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में आयोजित कराया जाएगा? आंसर होगा इसे जम्मू कश्मीर में आयोजित कराया नहीं, कराया जा रहा है। याद रखिएगा इसको 10 फरवरी से स्टार्ट कर दिया गया और 14 फरवरी को इसका समापन होगा। जो हमारे खेल मंत्री हैं अनुराग ठाकुर जी, उनके द्वारा इसका इनॉग्रेशन किया गया। इसमें 9 प्रकार के जो बर्फ में गेम होते हैं उनको ऑर्गेनाइज कराया जाएगा। ध्यान रखिएगा ये थर्ड एडिशन है। अब थर्ड एडिशन है तो 2020 में इसका पहला एडिशन हुआ था। 2020 की बात कर लें या उसके अगले संस्करण की बात कर लें तो दोनों में ही जम्मू कश्मीर टॉप पोजीशन पर रहा था परफॉर्म करने में। चलिए आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है किस टीम ने लगातार तीसरी बार मेंस नेशनल हॉकी चैंपियनशिप 2023 को जीता है? तो लगातार यहां पर बात की जा रही है, मतलब इससे पिछली दो बार भी इन्होंने ही जीता मेंस नेशनल आइस हॉकी को। तो आंसर होगा ये आईटीबीपी के द्वारा जीत लिया गया। याद रखिएगा इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस इसकी फुल फॉर्म है। इसको चाइना के युद्ध के बाद जब हमने 1962 में युद्ध लड़ा था उसके बाद आईटीबीपी को फॉर्म किया गया और यह हमारे तिब्बतन एरिया जो तिब्बत के एरिया है उसकी रखवाली करता है। और इसके द्वारा जो नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप है बारहवां संस्करण उसको भी जीत लिया गया, दसवां भी जीता गया और ग्यारहवां भी इन्हीं के द्वारा जीता गया। इसका आयोजन लेह और लद्दाख में ऑर्गेनाइज कराया गया। आईटीबीपी मैंने आपको बता ही दिया 1962 में इसका फॉर्म होता है और इसका मुख्यालय नई दिल्ली है। महानिदेशक अनीश दयाल सिंह है। आईटीबीपी किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है? तो ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर के नहीं आती, ये किसके आती है? होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत, ध्यान रखिएगा। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगले क्वेश्चन आएंगे आपके लिए अवार्ड से रिलेटेड। तो अवार्ड से रिलेटेड में पहला क्वेश्चन है ब्रिटेन में इंडिया यूके अचीवर्स ऑनर द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट सम्मान के लिए जनवरी 2023 में किसे चुना गया?
तो आंसर होगा ये डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को चुना गया। आपको पता होगा भारत के ये तेरहवें नंबर के प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, मोदी जी से पहले ये प्राइम मिनिस्टर रहे हैं लगातार 10 साल तक। याद रखिएगा इन्होंने भारत के गवर्नर का पद भी संभाला है और ये इकलौते ऐसे ऐसे पर्सन हैं जो कि गवर्नर भी रहे, आरबीआई के आरबीआई के गवर्नर भी रहे, बाद में ये हमारे प्रधानमंत्री भी बने और ये इकलौते ऐसे पर्सन हैं, इसलिए इनके बारे में याद रखिएगा। इनको ब्रिटेन के द्वारा सम्मान दिया गया है, जो को सम्मान है लाइफ टाइम अचीवमेंट सम्मान। किसमें? तो ब्रिटेन में इंडिया यूके अचीवर्स ऑनर में इनको इस कैटेगरी में अवार्ड मिला है, ध्यान रखिएगा। और अगले क्वेश्चन आएंगे आपके लिए इंडेक्स और सूचकांक से related question. Youth affairs and sports मंत्रालय के अनुसार वर्ल्ड स्टार्टअप इकोसिस्टम में भारत की रैंक भारत भारत की रैंक कितनी रही? तो भारत की रैंक यूथ अफेयर्स, मतलब आप याद रखिएगा यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स मंत्रालय इस समय पर अनुराग ठाकुर के पास है, उनके द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई, मतलब लॉन्च की गई, जिसमें भारत की रैंक थर्ड बताई गई है। कितनी? तीसरी बताई गई है। आपको बता दूं जो उनके द्वारा ये रिपोर्ट के अनुसार भारत ने डिफेंस जो हमारे इक्विपमेंट है उनमें सबसे ज़्यादा सबसे बड़ा निर्यातक बन के उभरा है और साथ साथ मोबाइल के सिस्टम में, टीकों के सिस्टम की वजह से भारत की जो रैंक है वो थर्ड पहुंच पाई है। आपको पता होगा भारत ने सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस के टीके डेवलप किए, उसको भी भारत ने दूसरे देशों को दिया, जिसकी वजह से भारत की रैंक बड़े निर्यातक के रूप में थर्ड पोजीशन पर पहुंच पाई है। ठीक, ये है अनुराग ठाकुर जी, ध्यान रखिएगा ये हमारे खेल मिनिस्टर है इस समय पर, साथ साथ इनके पास ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री भी इन्हीं के पास है। ठीक, अब अगले क्वेश्चन आएंगे आपके पास विज्ञान से रिलेटेड, विज्ञान और रिसर्च से रिलेटेड। तो पहला क्वेश्चन है, किस ग्रह में 12 नए चंद्रमा की खोज हुई जिससे इसके चंद्रमा की कुल संख्या बानवे हो गई और शनि ग्रह का रिकॉर्ड टूट गया? आपको बता दूं कुछ समय की बात है, कुछ सालों से पह, कुछ सालों पहले शनि के जो उपग्रह थे, जो चंद्रमा थे शनि के, उनके नंबर्स काफी हो चुके थे, मतलब एटी थ्री हो चुके थे। तो सबसे ज्यादा चंद्रमा इन्हीं चंद्रमा इन्हीं के पास हो चुके थे। अब 12 उपग्रह किसी के खोज लिए गए, मतलब इनके पीछे कौन था? तो आप कहोगे इनके पीछे जुपिटर था, नंबरों के माध्यम से। तो नंबरों के माध्यम में जुपिटर के पास 80 उपग्रह थे, 80 उपग्रह थे, 12 और खोज लिए गए, तो टोटल अब कितने हो गए? बानवे। तो यहां पर जुपिटर के पास सबसे ज्यादा इस समय पर मून्स या फिर उपग्रह हो चुके हैं। अगर सभी की बात करें तो देखिए हमारे पास इस समय पर 8 प्लेनेट हैं। 8 प्लेनेट में पहला प्लेनेट है मरकरी जिसको बुध कहते हैं, तो बुध के जो उपग्रह हैं वो कितने हैं? जीरो। अगर शुक्र की बात करें जो दूसरे नंबर का सन से प्लेनेट है, उसके कितने हैं? उसके भी जीरो हैं। अगर अर्थ की बात करें तो अर्थ का एक है। उसके बाद मंगल की बात करें तो मंगल के पास दो हैं। फिर जुपिटर आ गया, सीक्वेंस में ही बता रहा हूं, तो जुपिटर आ गया, जुपिटर के पास कितने हो गए? 92 हो गए। उसके बाद हमारा सैटर्न आ गया, शनि आ गया, उसके कितने हैं? उसके 83 हैं। फिर उसके बाद हम आगे बढ़े तो अरुण, अरुण के बाद 27 है। उसके बाद वरुण है, वरुण के पास 14 है। तो इस तरीके से पूरा सीक्वेंस है, याद रखने की कोशिश कीजिएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन, ये भी साइंस और टेक से रिलेटेड है। इसरो ने अपना सबसे, अपने सबसे छोटे रॉकेट से तीन सैटेलाइट लॉन्च किए, उस रॉकेट का नाम क्या है? देखिए अलग-अलग कैटेगरी में हमारे पास रॉकेट्स हैं जिसका हम यूज़ करके जो सैटेलाइट्स हैं उनको, उनका प्रक्षेपण करते हैं। लेकिन पहली बार अगस्त 2022 में हमने इसी रॉकेट का यूज़ करके प्रक्षेपण किया, लेकिन फेल हो गया। इस बार हमने किया तो इस बार पास हो गए। तीनों के तीनों जहां पर प्रक्षेपित करने थे वहीं प्रक्षेपित हो गए। और ये किसके द्वारा किए गए? तो एसएसएलवी के द्वारा किए गए। ध्यान रखिएगा, स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल इसकी, इसकी फुल फॉर्म है। इसके द्वारा तीन जो, तीन जो उपग्रह हैं उनको प्रक्षेपित किया गया, तीन सैटेलाइट्स को प्रक्षेपित किया गया। याद रखिएगा, अब ये सक्सेसफुल हो चुका है, लेकिन एक बार और इसको सक्सेसफुल काम करना पड़ेगा, उसके बाद इसको कैटेगरी, किस कैटेगरी में डाला जाएगा कि हाँ ये भी सही से प्रक्षेपित कर सकता है। मतलब किसी भी लॉन्च व्हीकल को उस कैटेगरी में डालने के लिए कि ये सही से काम कर पाएगा, उसको एटलीस्ट दो सक्सेसफुल अपने मिशन करने होते हैं। तो एक इसने मिशन अपना सक्सेसफुल कर दिया। इसका अगर बात करें इस पूरे मिशन की तो S S L V D two था, प्रक्षेपित हो गया। अगली बार दोबारा से इसको करना पड़ेगा, फिर ये इस कैटेगरी में आ जाएगा कि हाँ ठीक है, ये प्रक्षेपण अच्छे से कर सकता है। इससे बेनिफिट क्या होगा? तो इसरो को बेनिफिट ये होगा कि अब छोटे-छोटे जो सैटेलाइट्स हैं ना, उनका, उनको इंतजार करना पड़ता था कि कब कोई बड़ी सैटेलाइट लॉन्च हो, उसके साथ हम भी लॉन्च हो जाएंगे, क्योंकि छोटी सैटेलाइट को थोड़ी ना लॉन्च करने जा रहे हैं, क्योंकि बहुत खर्चा लगता था। अब इसके माध्यम से क्या होगा, खर्च कम लगेगा, तो इसरो छोटी-छोटी सैटेलाइट्स को लॉन्च कर देगा। इससे बेनिफिट ये होगा कि इसरो को कमर्शियल, मतलब कमर्शियल जो फील्ड है उसमें इसरो अपने अपने आप को एक्सपेंड कर पाएगा और फाइनेंशियली बेनिफिट मिलने वाला है। ठीक, चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगले क्वेश्चन आएंगे आपके लिए निधन से रिलेटेड। तो निधन से रिलेटेड में पहला क्वेश्चन है, फिल्म डायरेक्टर सागर का निधन 2 फरवरी 2023 को हो गया, वो किस सिनेमा के फिल्म डायरेक्टर थे? तो आंसर होगा ये तेलुगु सिनेमा के, जो जिसे टॉलीवुड हम कहते हैं, उसके ये डायरेक्टर थे। उनका हाल ही में निधन हो गया, आप यहां पर देख सकते हैं। चलिए आगे बात करें तो अगला क्वेश्चन है, मशहूर लेखक के वी तिरुमलेश का निधन 30 जनवरी 2023 को हो गया। वो किस भाषा के लेखक थे? तो ये किस भाषा के? ये कन्नड़ भाषा के लेखक थे, आप इनको देख सकते हैं। इनका भी हाल ही में निधन हो गया। अगला क्वेश्चन है, किस पड़ोसी देश के पूर्व राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ का निधन 5 फरवरी 2023 को हो गया? तो पड़ोसी देशों में अगर बात करें तो परवेज मुशर्रफ, इनका निधन, ये पाकिस्तान के राष्ट्रपति थे, उनका रिसेंटली में निधन हो गया। बात करें तो बहुत टाइम से इनकी ये बीमार चल रहे थे और इनका दुबई में इलाज चल रहा था। साथ साथ इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि इनको, इनकी जो निचली अदालत है उनके द्वारा उम्र कैद की सज़ा भी दे दी गई थी। तो वैसे मिलनी नहीं थी, सिंपल सी बात है। फिर इन्होंने हायर में अप्लाई किया और फिर हायर में करते तो बच ही जाते, लेकिन इनका इलाज चल रहा था, अब इनकी मृत्यु हो गई है। इनकी बात करें तो पाकिस्तान के लिए इन्होंने काफ़ी लंबे समय तक प्रेसिडेंसी की है। कैसे की है? चुनाव लड़के नहीं, इन्होंने तख्ता पलट कर दिया था। तो ये पाकिस्तान सेना के जनरल थे उस समय पर 1999 में, उस समय पर इन्होंने तख्ता पलट किया और 2002 से इन्होंने 2001 से माफ़ कीजिएगा 2001 से 2008 तक ये पाकिस्तान के राष्ट्रपति रहे। ध्यान रखेंगे, पाकिस्तान की बात करें तो भारत के साथ तीन राज्यों और दो दो केंद्र शासित प्रदेश के साथ सीमा टच करता है। प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ हैं, प्रेसिडेंट इस समय पर आरिफ अलवी हैं, राजधानी यहाँ की इस्लामाबाद है। अब अगले क्वेश्चन आएंगे धर्म, संस्कृति और कल्चर से रिलेटेड। तो पहला क्वेश्चन है इसका, अयोध्या के राम मंदिर में प्रतिमा के लिए, मूर्ति के लिए किस देश से दो शिलाएं मतलब पत्थर लाए गए हैं? तो किस देश से? तो भूट नेपाल से। याद रखिएगा जनकपुर वहीं पर अवेलेबल है, इसीलिए वहां से दो पत्थर लाए गए हैं और 40 टन के पत्थर हैं। इन इन पत्थरों का यूज करके मूर्तियों का डेवलपमेंट होगा। नेपाल हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेपाल की बात करें तो टोटल पांच राज्यों के साथ हम इससे सीमा टच करते हैं। बिहार के साथ इनकी सभी राज्यों के कंपेयर में बिहार के साथ इनकी सीमा सबसे लंबी टच होती है। ठीक, काठमांडू यहाँ की कैपिटल है, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बात करें तो अगले क्वेश्चन आएंगे आपके लिए विदेश से रिलेटेड। तो पहला क्वेश्चन है, किस देश में भूकंप की वजह से 4000 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई? संख्या आगे पीछे हो सकती है क्योंकि कई जगह अलग डेटा है, कई जगह अलग डेटा है। तो किन देशों में भूकंप आया और बहुत तेज भूकंप आया? तो आंसर होगा तुर्की और सीरिया। इन दोनों देशों में जो भूकंप आया जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा लोगों की मृत्यु हुई। तो यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। भारत ने जो ऑपरेशन भारत ने भी ऑपरेशन दोस्त चलाया हुआ है जिसकी वजह से इनकी मदद कर पा रहा है अपने अलग अलग जो एजेंसीज हैं उनके माध्यम से। तो एनडीआरएफ ऐसे नॉर्मली मदद कर रहा है भारत इनकी, किस लिए? तो हॉस्पिटल डेवलपमेंट डेवलप करने में, साथ साथ लोगों को यहाँ से इवैक्यूएट करने में और बहुत सारी चीज़ों में भारत इनकी मदद कर रहा है। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पर अलग अलग रिक्टर स्केल, मतलब रिक्टर स्केल क्या होता है, कितना तेज भूकंप आया है वो हम किस स्केल से मापते हैं, तो रिक्टर स्केल से नापते हैं। यहाँ पर कुछ इनकी डेंसिटी बताई हुई है और कितने पर क्या क्या हो सकता है ये बताया हुआ है। अगर बात करें तो यहाँ तुर्की और सीरिया में कितने लेवल का भूकंप आया है, तो आप यहाँ से लेकर नीचे तक आप ले जा सकते हैं, मतलब सिक्स से लेकर लगभग एट तक इनके यहाँ भूकंप आया, इसीलिए इनके यहाँ पर बहुत ज़्यादा तबाही हुई है। ठीक, चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है, बिजली संकट के कारण किस देश के राष्ट्रपति ने स्टेट ऑफ डिजास्टर की घोषणा कर दी? तो आपदाओं की घोषणा की है किसने? तो दक्षिण अफ्रीका में बिजली की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से लगातार चली आ रही है, ऐसा नहीं अभी से ही चल रही है, लगातार 10 सालों से चल रही है प्रॉब्लम। लेकिन राष्ट्रपति जी के द्वारा अभी अपना जो सालाना भाषण होता है वो दिया गया, उसमें कहा गया कि भाई बिजली बहुत सारी दिक्कतों का एक जड़ होती है, अगर बिजली नहीं होती तो काम नहीं होता, काम नहीं होता रोजगार नहीं मिलता, रोजगार नहीं मिलता पैसा नहीं होता, पैसा नहीं होता तो लोग फिर किसी और माध्यम से पैसा पाने की कोशिश करते हैं, जिसमें डकैती, चोरी ये सब बढ़ती जा रही थी, जिसकी वजह से दक्षिण अफ्रीका के जो प्रेसिडेंट हैं सिरिल रामाफोसा जी, उनके द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई कि अब हमारे देश में स्टेट ऑफ डिजास्टर घोषित किया जा रहा है, सरकार के पास एक्स्ट्रा पावर दी जा रही है जिससे कि वो इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सके। यहाँ पर दक्षिण अफ्रीका यूनिक देशों में से एक है। क्यों? क्योंकि इसकी तीन कैपिटल है। भारत का एक राज्य भी है जिसने कोशिश ऐसी की थी लेकिन बाद में वापस ले लिया। इसकी तीन कैपिटल की बात करें तो केप टाउन विधायी कैपिटल है, प्रिटोरिया कार्यकारी कैपिटल है, ब्लोमफोंटेन न्यायिक कैपिटल है, मुद्रा यहाँ की रैंड है। ठीक, चलिए अब दिवस से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। तो दिवस से रिलेटेड में पहला क्वेश्चन है, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी को हम ऑब्जर्व करते हैं। इसकी थीम है क्लोज द केयर गैप. क्या? क्लोज द केयर गैप इसकी थीम है। अगला क्वेश्चन है, महिला महिला जननांग विकृति के लिए जीरो टॉलरेंस का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो जो zero tolerance for female genital mutilation observe कब किया जाता है? 6 फरवरी को। ध्यान रखिएगा 6 फरवरी को हम इसको ऑब्जर्व करते हैं। अगला क्वेश्चन है दिवस से रिलेटेड, सुरक्षित इंटरनेट दिवस 2023 का कब मनाया गया? तो आंसर होगा ये हमने सेवेंथ फरवरी को ऑब्जर्व किया। ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो जो फरवरी होती है उसका जो दूसरा दूसरा वीक होता है उसके दूसरे दिन में इसको ऑब्जर्व किया जाता है, और ये सेवन फरवरी को पड़ा तो सेवन फरवरी को हमने ऑब्जर्व किया। अगला क्वेश्चन, विश्व दलहन दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड पल्सेस डे हम ऑब्जर्व करते हैं टेंथ February को। ध्यान रखिएगा, दालों की इंपॉर्टेंस को बताने के लिए हम इसको ऑब्जर्व करते हैं। अगला क्वेश्चन है, विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो international day of women and girl in science, मतलब लड़कियों और महिलाओं को साइंस की फील्ड में आगे लाने के लिए इसको ऑब्जर्व किया जाता है और इसको हम इलेवेंथ February को ऑब्जर्व करते हैं। ध्यान रखिएगा, डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो लाइक करके जरूर जाइएगा, अपने कुछ दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा, बुक के बारे में ज़रूर चेक कर लीजिएगा। कोई और इन्फॉर्मेशन लेनी हो तो नीचे हमारा जो व्हाट्सएप नंबर दे रखा था उसे ज़रूर चेक कीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।